Hello friends, welcome to our channel Stock Engineers. So guys, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कैसे सिर्फ एक टूल से हम पूरा अपना ट्रेड सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं आप कौन सा इंडिकेटर यूज़ करते हो, आर एस आई, मैकेड या फिर आप मूविंग एवरेज यूज़ करते हो, क्या यूज़ करते हो। तो सिंपल एक सपोर्ट रेजिस्टेंस जो कि हमारा प्राइस एक्शन काम करता है, प्लस में एक टूल जो कि fibonacci है, उसकी हेल्प से हम पूरी ट्रेड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं दिखाता हूँ आपको तीन एग्जाम्पल्स। सबसे पहले हम चलते हैं APLAPOLLO पे। तो जैसे हमने लास्ट टाइम भी इस पे वीडियो बनाई थी कि ये एक अच्छा ट्रायंगल बना रहा है, और अभी आप देखोगे इसने ट्रायंगल बनाया, ब्रेकआउट भी दिया एंड बट फेक आउट दिया है यहाँ पर, और फिर उसके बाद रिवर्स हुआ। अब अच्छी मूवमेंट दे रहा है। तो ऐसा इसमें क्या है, अभी हम इसमें क्या देख सकते हैं। आपने सब कुछ देख लिया, ठीक है। ये जो एक लो है आप देख रहे हो, एक ये रेंज बनी थी उसका सपोर्ट बना रहा है। तो ऐसे छोटे सपोर्ट पे तो हम बाय करते नहीं है, प्लस 200 DMA भी है। लेकिन अगर मैं fibonacci यहाँ पर यूज करूँ, जिससे मुझे पता चलेगा कि कितना लेवल इसका हमारे स्टॉक का डाउन आया है, तो आप देख सकते हैं 61.8, यानी हमारा जो गोल्डन रेशियो होता है उस गोल्डन रेशियो से ये रिवर्स हुआ है। तो ये रीजन था हमारे इस बाय करने के लिए। Disclaimer है, ये एक्टिव ट्रेड्स हैं, आपको कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आपको मैं एनालिसिस करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। आप बाय सेल ऐसा कुछ रिकमेंडेशन नहीं है यहाँ पे, ठीक है। आपने ये देखा, ये आपका टोटल मूव आया था, उस टोटल मूव का 61.8% आपका डाउन आकर वापस रिवर्स हुआ है। तो सिंपल एक टूल यूज किया, सिंपल आपने देखा एक सपोर्ट है, सिंपल आपने देखा कि एक आपके 200 DMA जो आपको एज अ एसएल आप ले सकते हो, क्योंकि आप छोटा सा आप डाउन तो लेते ही हो, यानी आपका जो लास्ट स्विंग लो है उसे थोड़ा सा नीचे हम स्टॉप लॉस लेते हैं, जो कि लकीली हमारा 200 DMA भी है, जो कि एक as a support already act कर सकता है, ठीक है। तो ये आपका 200 DMA है। सिर्फ इस रीजन से हम क्या कर सकते थे, प्रॉपर यहाँ पर एक बाय बना सकते थे, और अब ये कंटिन्यू चल रहा है। सेकेंड हम स्टॉक में चलते हैं, ठीक है, TATACONSUMER, ठीक है। TATACONSUMER में ऐसा क्या है, कुछ ऐसा अभी दिख नहीं रहा होगा आपको अभी, ठीक है। तो सबसे पहले एक पैटर्न बन रहा है, कप एंड हैंडल पैटर्न। तो पैटर्न हमने देखा, अब हम उसमें देख रहे हैं कि हम कहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। तो एंट्री कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैं देखता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर fibonacci यूज करता हूँ तो देखता हूँ कि यहाँ पर जो ये रिजेक्शंस आई थी ये किस पे आई थी, गोल्डन रेशियो पे, ऑल्दो उसके नीचे चला गया था, तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। फिर सेकंड मैं देखता हूँ, सेकंड जो रिजेक्शन आई है वो क्या आई है, वो फिर से fibonacci मैं यूज करता हूँ इस लेवल पे। फिर देखता हूँ 0.5, तो आपको पता है कि हम 0.5 और 61.8 दो यूज करते हैं। 0.5 का इट मीन्स अगर 0.5 पे टच हो रहा है तो ठीक है, 61 पॉइंट पे हम अपना स्विंग को रिवर्स मान लेते हैं कि अगर वो टच हो गया या उसके नीचे चला गया तो नेक्स्ट स्विंग पे हम चले जाते हैं। तो मैं इसको यहाँ पर बंद करता हूँ।
ठीक है। अब मैं यहाँ पर हम स्टॉप लॉस कैसे रखें, तो मैंने स्टॉप लॉस कैसे रखा था, अब देखो यहाँ पर आपने मान लो एंट्री कर ली है, अभी आपको तीन अच्छी कैंडल्स दिख रही हैं, बट ये डाउन आया है, फिर आप क्या करोगे, अब कहाँ पे निकलोगे, इतना बड़ा स्टॉप लॉस ही रखोगे, ट्रेल भी कर लोगे, इनकेस सपोज किसी ने यहाँ किया, किसी ने यहाँ किया तो हिट हो गया, तो कैसे हम पता करें कि अभी हमें रुकना है या नहीं। तो ये मेरा स्टॉप लॉस था, यहाँ पर मेरी कहीं एंट्री थी, तो मैंने क्या किया, मैंने फिर एक fibonacci लगाया, क्योंकि मैंने देखा जब यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं fibonacci के रीजन पे मैं इसको एंट्री कर रहा हूँ, तो एक fibonacci यहाँ पर भी बननी, बनती है। तो जब मैंने fibonacci यहाँ पे लगा के छोड़ दिया, तो इस कैंडल पे मैं नहीं निकला, इस कैंडल पे नहीं निकला, क्योंकि ये गोल्डन रेशियो से रिवर्स हो रहा था। और ये हमने अब हम बताया भी था, पहले भी हम इस पे डिस्कस कर चुके हैं कि ये कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो हम इसमें और ऐड करेंगे और इसमें करेंगे। क्यों? क्योंकि देखो अब हमारे पास फिर से गोल्डन रेशियो से हमारा और प्लस हमारी जो डोजी थी उसके ऊपर जा रहा था, तो हमने क्या किया, हमने और ऐड किया। अब आप देख सकते हो आगे मूव कर रहा है, प्लस अब ये आपका ऑल टाइम हाई नहीं है, मीन्स ऑल टाइम हाई जा सकता है, मैं इसको जरा कलर चेंज कर देता हूँ, ऑल टाइम हाई आपका जा सकता है, प्लस आपका जो ये हॉरिजॉन्टल रेसिस्टेंस थी, जो कप एंड हैंडल की रेसिस्टेंस थी, वो ब्रेक होकर अब उसी के ऊपर सस्टेन कर रहा है। ठीक है, मैं इस fibonacci को फिर हटा देता हूँ। लास्ट TITAN. अब TITAN में क्या है, TITAN में आप देख रहे हो, TITAN में तो आपको कोई स्विंग ऐसा नहीं दिख रहा होगा कि भाई अब स्विंग है, मैं उस पर fibonacci क्यों लगाऊं। तो इसमें क्या होता है, कई बार हम देखते हैं कि स्टॉक बहुत ज्यादा गिर गया है, यानी आपकी एक सपोर्ट से जो आप एजम्पशन लेते हो कि हाँ ये एक रेंज में रहेगा और यहाँ से इस तरह से ब्रेकआउट देगा, बट उसको ब्रेक कर चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम कहाँ एंटर करें, यहाँ पर, यहाँ पर, या तो इस पॉइंट पे हम एंट्री करेंगे कि जो हमारा पहले रेसिस्टेंस है वो एक सपोर्ट क्रिएट हो रहा है और हम एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं इस पोजीशन पे, इस एरिया में, राइट। मैं मार्क करके थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको, इस एरिया में आप एंटर कर सकते हो। ठीक है, सेकंड, अब आपने यहाँ पे एंटर नहीं किया, लेकिन क्योंकि आपको थोड़ा सा कंफर्मेशन चाहिए, थोड़ा सा आपको डाउट है, पता नहीं किस तरह का चलेगा, इस तरह से अभी सपोर्ट भी इसने सस्टेन नहीं किया था, तो मैं यहाँ पे फिर से क्या करता हूँ, मैग्नेट ऑन कर लेता हूँ, फिर से यहाँ से मैं fibonacci यूज करता हूँ और ये मेरा एक पॉइंट हो गया। तो ये क्या देखता हूँ मैं यहाँ पर, इसने सीधा चलता रहा, कोई ऐसा पर्टिकुलर स्टॉप लॉस नहीं दिया, बट 61.8 पे इसने अच्छी कैंडल बनाई, एक अच्छा रिवर्स दिया और फिर चल रहा है। तो इस पॉइंट पे जब यहाँ पर एंट्री बनती थी, जिस टाइम पे मैंने यहाँ एंट्री की थी, मैंने क्या किया, इसको स्टॉप लॉस लिया, 61.8 को स्टॉप लॉस लिया, अच्छी कैंडल भी थी, स्विंग लो भी था, देखो तीनों चीज 200 डी में पास है बट थोड़ा दूर है, मतलब इसको अगर स्टॉप लॉस लूंगा तो मैं मेरा बड़ा स्टॉप लॉस होगा, तो मैंने इसको ना लेकर सिर्फ इसी को स्टॉप लॉस लिया और इसको लिया। ठीक है, अब आप देख सकते हो 61.8 का एज अ स्टॉप लॉस, अब ये काम किया, ये जो छोटी सी रेंज बनी थी ब्रेकआउट हुई, अब ऊपर चल रहा है। अब यहाँ पर थोड़ा स्लो हो गया है, क्यों? आप देख सकते हो, इसको हम फेक आउट मानेंगे, ये एक हॉरिजॉन्टल आपकी लाइन आ रही है, अगर इसको ब्रेकआउट करके चलता है तो आप समझ सकते हैं कि इसका कितना जो पैटर्न का टारगेट है वो आ सकता है, पैटर्न का टारगेट भी नहीं लेना आपको, तो आप क्या कर सकते हो, अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लो, जहाँ पे आपको लगता है कि हाँ अब ये स्ट्रेच हो चुका है, फिफ्टी वन, फिफ्टी परसेंट से आपका fibonacci यूज कर सकते हो, उससे ऊपर जा चुका है, 61.8 जा चुका है, आप वहाँ पे 50% बुक कर सकते हो। ठीक है, एक मैं आपको दिखा देता हूँ। fibonacci हमने अभी तक क्या यूज किया था, Fibonacci extension यूज किया है, सॉरी Fibonacci retracement यूज किया है। अब हम आपको एक यहाँ पे लगा के दिखाता हूँ मैं आपको Fibonacci extension कैसे काम करती है। तो यही हमारा स्विंग था, first swing, second and third, उसमें 3 पॉइंट देने होते हैं। अगर आप रिवर्स में काम कर रहे हो तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, अगर आप ऊपर की साइड का टारगेट निकाल रहे हो तो फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो इसमें अब क्या टारगेट हो सकता है, मैं जरा ऑटो हटाता हूँ, तो आप चार्ट को ऐसे नीचे ले जा सकते हो। 61.8 यानी 141 हमारा फर्स्ट टारगेट बनता है। अगर ये हमारा क्रॉस होता है तो अब हम थोड़ा सा ऐसे कर लेता हूँ, अगर ये क्रॉस होता है तो हम क्या करते हैं, फिर 1 पे जाते हैं। 1 के बाद किस पे आते हैं, one point six, one, one point six one eight पे जाते हैं। तो एक चीज और मैंने नोटिस की, जो हमारा ट्रायंगल का अगर पैटर्न ये कवर करता है इस टाइम पे, ट्रायंगल भी प्लस fibonacci भी, तो ऑलमोस्ट 1400 के आसपास आता है। तो 1400 के आसपास तक आपका टारगेट मान सकते हो अगर वो ट्रायंगल पैटर्न भी सस्टेन करता है और प्लस में हमारा जो fibonacci extension दोनों यहाँ पर ही आ रही है। बट हमें स्टेप वाइज चलना है, तो स्टेप वाइज क्या है, first target, second target, third target. ये हम इसलिए यूज करते हैं क्योंकि यहाँ पे अनचार्टेड टेरिटरी है जिसके लिए हमारे पास कोई ऐसी सपोर्ट या रेजिस्टेंस नहीं होती, इसीलिए हम क्या करते हैं, मोस्टली पैटर्न का टारगेट ले लेते हैं कि एटलीस्ट इतना तो चल सकता है, चल सकता है। और उसके बाद ये चाहे 100% चले, 150% चले, वो कोई नहीं बता सकता। तो आपको इसलिए क्या है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लो और उसमें बने रहो। अगर आपको ज़्यादा लगता है स्ट्रेच हो गया तो 50% बुक कर लो, ऐसा ही मैं करता हूँ। सो गाइज यहाँ पर ये वीडियो मैं एंड करता हूँ। आई होप आपको fibonacci का यूज़ समझ आया हो, आपको अच्छी लगी हो। fibonacci काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर ये आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और ऐसी वीडियोस आती रहेंगी। Thank you.